वेलकम बैक तो माइड दू चैनल ठाइंक यू सो मच हमेशा की तरह इतना प्यार दिखाने के लिए तो मैं हूँ बेफल तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो गाइस बहुत लोग ने बोला होगा कि कार लेना अच्छा नहीं है कार ड्राइविंग राइसेंस की इंपो कार होता है ठीक है यह नहीं बोलता है कि यहाँ पर आते ही कार लेलो ठीक है अगर आपके बजवहां में कुछ चीजे हैं पर वीडियो में आपको एक एकिसे करेगा जो आपको समझ में आएगा अब जैसे मैं मान लो ठीक है कि मेरा कभी मन करता है इंडिया में ठीक है कि कभी मैं पैसे कमा लो कि जा के कभी भी कमा लो कमा सकता हो नहीं पर यहां पर यूके में क्या होता है जैसे मालो कि आप कोई जॉब कर रहे हो ठीक है और आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है और आपके पास जैसे जस्ट इट का उबर इट्स का या कोई भी आपके पास लाइस उनका से नहीं निकाल पारे हो 9 to 5 Monday to Friday आपने जॉब कर दिया अब आपके पास बचा किया इंजॉइ तो आप वैसे भी कर लोगे ना अब हर Saturday Sunday तो आप इंजॉइ करोगे नहीं और रेस्ट भी कितना बंद करता है तो मैं आपको एक चीज बताता हूं जिसे बता है जर्राइटे हो गया सैटेडए दैक अगर आपको ड्राइविंक बहुत अच्छे से आती और आपके पास ब्राइविंग लाइसेंस है आक यह प्रूवड वला है तो आप बैठे बैठे पैसे कम से कम यह है कि अगर मानलो आप चार या पांच घंटे भी काम करें तो 50 पाउंड से 60 पाउंड कमा लोगा साथ पाउंड अगर आप कमाते हो तीन दिन का तो मानलो 180 पाउंड और इसी को चार से मल्टिप्लाई करो देख सकते हो आप कि इतने आपके हो जाते हैं ठीक है तो इतने पाउंड अगर आप बैठे बैठे कमारे किसी के अंडर नहीं है अपने मर्जी से काम कर रहे हो ठीक है कोई आप पर प्रेशर नहीं है तो इससे अच्छा जॉब कर रहे हो ठीक है वो तो आप करी रहे हो बहुत बढ़ी है ठीक है आपको उससे 1800-2000 पाउंट आपको बन रहे महीने के पर आप सोच रहे हो कि हाँ यार कुछ मेरे को और सेविंस करनी चाहिए तो और सेविंस करने के लिए आप क्या करोगे आप कोई और इंकम देखो है वो उसके साथ delivery driver या और कोई ओला या और कहीं भी काम कर ले यार कर सकते हैं ऐसा कुछ नहीं है पर हमारा जो society है जो हमारे इंडिया का culture है जो हमारे environment है वो हमें ऐसा mentality का allow नहीं करता हमें ऐसा करने नहीं देता हमें मजबूर करते हैं कि लोग क्या कहेंगे यार लोग देखेंगे तो क्या सोचेंगे मेरे बारे में मैं software developer हूँ मैं एक लाख रुपे कमा रहा हूं महीने का फिर मैं अगर यह वह भी हर काम कर सकता है तो भाई मैं यह नहीं वोड़ा कि हर सौफ्टर डेवलपर करेगा भाई जिसके पास गूगल की अगर मान लो कुछ चीजे हैं कुछ चीजे हमें नहीं मिलती है कभी-कभी जरूरत पढ़ जाती है कार लेनी हो या होम लोन लेना हो या किसी और पर करजा हो कुछ भी खाइदना हो कुछ फंचन आ गया हो तो हम उस टाइम पर सोचते हैं कि हमारे पास पैसा कहां पर यूके में एक ऐसी कहानी है जैसे कि आप कोई में अपना जॉब कर रहें वाल्ड कोलर जॉब है आपके प खाते कर सकते हैं घर वह मैक्सिमम में टींव में यहां तो हैं आप पर पर यहां पर खोह औित्व होता है obviously जिसको driving आती हो तो थो driving पास कर लेगा हर कोई नोंसे अराम से बैठे बैठे अपने कार के वारिष हो जाए जूत और कितनी भी थंडी हो बैठे-बैठे अराम से गर देस्द कमा लेते अब करांव सब्सक्र हो मार वह ठीके तो आप इस चलते आप अपने financially भी आप ग्रो कर सकते हो financially भी अपने आपको backup कर सकते हैं support कर सकते हो और ऐसे ग्रो कर सकते हो और यार मैं कहां बोल रहा हूं कि आप जिंदिगी वर UK में रहो ठीक है अगर आपके पास जो आपको पसंद आता तो आप रहो नितो पांच साल यहां पे exposure लो यहां प पूरे वर्ल्ड से पढ़के आते हैं उसके बाद अपने इंडिया में वह करते हैं ठीक है मैं हर किजी को नहीं बुरा मैं एक एक्जांपल तोरके आपको explain कर रहा हूं और यहीं बताना था कि अगर आपके पास driving license होगी यहां पर आपके पास यहां पर अपनी कार होगी तो इसके मैं मानता हूं उसे खर्चे होंगे 1200-200 पाउंड जो से खर्चे होंगे पर यह होगा कि आप कभी खाली बैठो के नहीं आपको जो मेंटल स्ट्रेस होगी ना वह कभी नहीं होगी अप अराम से कभी भी जब आपका मन चाहे रात को दो बज़ाए बहुत लोग सोच रह इसके नहीं बना देते हैं तो और अच्छा लगा हो ठीका मैं इसे वीडियो स्टे नि आते हुँ यकी के बारें बता तो वहाई मैं बता रहे हूं चाहे आप Canada चाहे उके physician की हमेंसार डिमांड रहेगी वह हैं ट्राइवर्स की ठीक है यहां पर ट्रांस्पोर्ट सिस्टम इनका इतना स्ट्रोंग है कि इनका बिना ट्रांस्पोर्ट सिस्टम के कुछ भी नहीं हो सकता अब मैं, दिखाता हूं यह जो मेरे पीछे इतना बड़ा आजड़ा रिटेल प पाउंड भी होता है पर हां यह होए कि आप शे साथ होना चाहिए रिस बड़े एक्जू तो आपको काफी अच्छे कमेंट ज्यादा आएंगे उस पर एक क्वेशन पूछ लूँगा और यार देखो यार मैं एक बाद बता रहा हूं देखो अगर कोई आपको इनुवर्सिटी चूज कर रहे हो ठीक है कोई उनुवर्सिटी अगर चूज कर रहे हो जार उसके बारे में खुद भी थोड़ा बह आपने उनुवर्सिटी चूज करनी है फिर शॉट लिस करो हां पर दस इनुवर्सिटी हो गई है ठीक है इसके रहेंकिंग के इसाब से उसके लिंक्डिन पर प्रोफाइल बनाओ लिंक्डिन पर जाके ऐल्यूमिनाई से बात करो उनके ठीक है काडिफ में अगर उसमें पूछो के तो हाँ थोड़ा बहुत बता पाऊंगा अगर आप काडिफ मेंट्रोपोलिटीन इनुवर्सिटी के बारे हैं पूछो के तो हाँ इक्जैक्ली मैं बता पाऊं कि मेरा एक्स्पीरियंस है अब और जो बंदा उस इनुवर्सिटी में रहता है वह सबसे बेस्ट बंदा है उसको आंसर देने का बाकी और कुछ क्वेश्टिन पूछोगे तो मैं बता दोंगा आप उनसे कैसे होना जैसे मालों कि आपको किसी उस पर पर उस स्पेसिफिक उन्वर्सिटी के बंदे से आपको कनेक्ट होना है तो आप क्या कर सकते हो आप इंस्ट्राम पर जा अगर यहां पर आ रहे हो तो कोई वरी नहीं करना यहां पर जॉब दबाके है भाई मैं बता रहो बहुत और बहुत बड़ा गयप है यहां पर गोरे काम करना नहीं जाते इनके पास स्किल्स होते नहीं होते हैं पर वैसे नहीं होते भाई तो मैं बता रहो ऐसा कोई डरने क बात नहीं है ठीक है अब देखो वही बंदे हैं जो इंडिया में कुछ नहीं कर पाते तो सोचते की हाइस टुडिस करने यूके में उसके बाद भाई यहां पर तो आपको कुछ ना कुछ करना पड़ेगा आपको अपने प्यार मारने पड़ेंगो जो भी करना हो भाई मुझ यहां पर यूके आये हो तो हर चीज में experience लेना लेना तो आपको बहुत कुछ शीखने को मिलेगा आप बहुत एक मेच्छोर बंदे यहां से यहां को हर चीज के मामले में मैं यह नहीं बोरूब के चार चीजों में पैर मारो पर है कि भाई हर फिल्ड का थोड़ा बड़ा कि जहनकारी हो तो आप उसा आपना खुद बड़ा कर सकते हो आपको पता लग जाएगा कुछ ना कुछ लूप हो लए यहाँ पर मैं कुछ बड़ा कर सकता हूं तो चलिए बाई यह वीडियो बहुत लंबा हो गया और बारिच भी हो तो इस वीडियो बन कर नहीं पड़ेगी अगर मेरे वीडियो फसंद आते हैं तो देखते रहें क्रिपया और आपसे रिक्वेस्ट है लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना और बागी में और वीडियो लेके आते रहूँगा चलो बाइटाइंक्स फ़र वाचिंग माई वीडियो बाइट